अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम Fairy tales का एक बहुत ही क्रिटिकल और अहम एस्पेक्ट डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि बहुत मुश्किल नहीं समझने में, और उसका नाम हमने यहाँ दिया है कि children fairy tales pervasiveness of the feminine beauty ideals. Fairy tales के अंदर ख़वातीन के लिए, लड़कियों के लिए कुछ स्पेसिफिक ब्यूटी स्टैंडर्ड्स होते हैं जो कि बार बार बताए जाते हैं और दिखाए जाते हैं और अंडरलाइंग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मैसेज कन्वे किया जाता है। सो, हम बहुत आराम से Fairy tales को याद कर सकते हैं क्योंकि हम में से सबने Fairy tales पढ़ी हुई हैं, देखी हुई हैं और वो इतनी अट्रैक्टिव बुक्स होती हैं कि हम जाते साथ ही सबसे पहले कम अज़ कम उसे खोल के देखते ज़रूर हैं। अब fairy tales most of the time female characters के इर्द गिर्द घूम रहा होता है, जिसमें परियां होती हैं या प्रिंसेस होती है जो किसी ट्रबल से जा रही होती है और उस प्रिंसेस की कुछ स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, स्पेशली वो कैरेक्टरिस्टिक जो उसकी बॉडी से रिलेटेड होते हैं और फिज़िकल ब्यूटी से रिलेटेड होते हैं। तो अगर आपने वो तस्वीरें देखी होंगी और डेफिनेटली आपने इंटरनेट पे भी देखी होंगी, मूवीज़ में भी देखी होंगी, तो आप गौर करें कि स्पेसिफिक किस्म की प्रिंसेस को एक अच्छी प्रिंसेस, एक कमाल की प्रिंसेस, एक डिज़ायरेबल प्रिंसेस बताया जाता है जिसके कुछ स्पेसिफिक फ़ीचर्स होते हैं। आ, वो टॉल होती है, वो पतली होती है, वो बहुत गोरी होती है और उसके अंदर डिफरेंट किस्म के बॉडीली इमेजेस होते हैं जिससे पता चलता है कि it's a desirable beauty. Now ये इम्पॉर्टेंट है बताना कि ये टॉपिक किसने चूज़ किया है और कहाँ से लिया गया है। सो, बेकर ने 2003 में एक्चुअली एक डाटा कलेक्शन किया है Fairy tales का और ये इसके अंदर 168 Fairy tales जो हैं उन्होंने स्टडी की हैं। ये Fairy tales उन्होंने ली हैं, it is a complete fairy tales of the Brothers Grimm से, uh, जिसके अंदर बहुत ही सारी Fairy tales थी। इन्होंने वो Fairy tales ली हैं जिसके अंदर ह्यूमन कैरेक्टर्स को दिखाया गया है और उसका क्रिटिकल एनालिसिस किया है और चेक किया है कि उन Fairy tales में क्या प्रॉब्लमेटिक इश्यूज़ हैं जो फेमिनिज्म से और ये स्पेसिफिक ब्यूटी स्टैंडर्ड से रिलेटेड हैं और क्या ये सही है या गलत, बुरी हैं या ठीक, इसको हम देखते हैं। तो एटीन सेंचुरी, नाइनटीन सेंचुरी की मोस्टली जो Fairy tales लिखी हुई हैं वेस्टर्न वर्ल्ड में, उसके अंदर जो लड़की दिखाई जाती है, औरत दिखाई जाती है, उसको स्पेसिफिकली दिखाया जाता है कपड़ों से कि she is domesticated, she is respectable and very attractive. Why? So that she can easily attract a partner because of her beauty. और उसके अंदर ये भी दिखाया जाता है कि लड़के और लड़कियों के क्या स्पेसिफिक जेंडर स्पेसिफिक रोल हो सकते हैं।
अब ब्यूटी से रिलेटेड जो प्रॉब्लमेटिक डाटा उन 164 Fairy tales के एनालिसिस से निकला वो ये था कि 90% of the tale tales that were looked at made some statement of physical appearance, और वो बिल्कुल क्लियर थी। ब्यूटी को उन्होंने यूज़ किया है गुडनेस के साथ रिलेट किया है और अगलीनेस और ईवल को और विकेडनेस के साथ किया है। यानी जितने भी करेक्टर उसके अंदर विकेड थे और बुरे थे वो सब अगली थे, वो काले थे या उनकी शक्लें बहुत खूबसूरत नहीं थीं या वो मोटे थे या वो भद्दे थे, और जो जितने कैरेक्टर्स अच्छे कैरेक्टर्स थे वो इंतहाई फिज़िकली खूबसूरत कैरेक्टर्स थे जो कि बुनियादी तौर पे रियलिटी नहीं होती। Of the tales in which danger or harm is associated with physical attractiveness, actually they were about 28%, 89% ऐसी टेल्स थी जिसके अंदर जो कैरेक्टर है लड़की का उसको दिखाया जा रहा है कि उसको नुकसान पहुंच रहा है because she is very very beautiful, और उसकी फ़िज़िकल अपीयरेंस खूबसूरती ही उसके लिए एक ट्रबलसम इशू बन रही है और वो विक्टिमाइज हो रही है। ब्यूटी के साथ जिन चीज़ों को रिलेट किया गया है वो ये किया गया है कि जहाँ कोई ब्यूटीफुल लड़की होती है वहाँ बाकी लोग जेलस होते हैं और जेलस कैरेक्टर्स जो हैं वो उसको दिखाया जाता है और ये एसोसिएटेड दिखाई जाती है। Another thing that is problematic, beauty को एसोसिएट किया जाता है वाइट रंग से, प्रिविलेज क्लास से और डिफरेंट किस्म के वर्च्यू से। आ, यानी कि जो गरीब होता है उसकी ब्यूटी जो है वो आ, आपको Fairy tales में उस तरह नज़र नहीं आएगी जिसमें उन्होंने फैंसी कपड़े पहने हुए हैं या वो एक बहुत ही प्रिविलेज क्लास से बिलोंग नहीं कर रही। So fairy tales are actually conveying very very interesting message of social structure class और इस चीज़ का कि आपकी प्रिवेलिंग ब्यूटी स्टैंडर्ड्स क्या हैं जो सदियों से टूटने का नाम नहीं ले रहे और ये उसे फोस्टर कर रही हैं। So it is very good to look at these fairy tales critically and find out those issues.